अरे भाई ईशान किशन यार तुम तो बताओ तुमको कैसी लगी हमारी ये मैच जिताऊ पारी जो हमने भैया ये पिछहत्तर रनों की पारी खेली है नाबाद, ये तुमको कैसी लगी? क्योंकि तुम बहुत बड़े खिलाड़ी बन रहे थे, हमसे ऊपर आने की बातें कर रहे थे और ऊपर आए भी तुम और रन भी तुमने काच अच्छे खासे बनाए भाई, तीन रन बहुत अच्छे रन बनाए तूने एकदम भैया आईपीएल वाली पारी खेली जैसे आईपीएल में पंद्रह करोड़ में खरीदा था तुमने और पंद्रह रन ना बनाई, इस वही हाल हो रखा भाई तुम्हारा। एक दो सौ रनों की पारी खेल दी तुम लोगों ने और उसके बाद तुम भैया लुल पे लुल होते जा रहे हो और भैया हमसे तुम टक्कर ले रहे हो। अबे टक्कर सिंह है हम, हमसे कोई टक्कर ना लेगा, हम तो भैया अच्छे अच्छे खिलाड़ियों को फेल कर देते हैं। अरे यार टक्कर सिंह सॉरी KL Rahul यार, हमें तुम्हारी पारी बहुत ही अच्छी लगी यार। तुम क्या सोच रहे थे कि तुम्हारी पारी देख करके हमें दुख हुआ होगा? अबे भैया ना बहुत खुशी हुई है तुमने मैच जिता दिया। बस हम तो तुमसे ये कह रहे थे तुम ओपनिंग ना करो, ओपनिंग में तुम्हारा बल्ला चलता नहीं है उस हिसाब से जिस हिसाब से मेरा चलता है। खैर चल तो मेरा भी ना रहा, लेकिन तुम पांचवें नंबर पर काफी काफ़ी अच्छी खासी बल्लेबाजी कर रहे हो भैया, यहाँ तुम्हारा नंबर एकदम फिट है। अब खैर भाई अगले मैच में तो मेरा नंबर वैसे भी कटने वाला है क्योंकि भैया रोहित शर्मा अगले मैच में आएंगे और वो कप्तानी भी करेंगे और भैया ओपनिंग भी करेंगे, इसलिए अब हम ज़्यादा बात तो करेंगे नहीं। अरे किशन भैया तूने मेरी बेइज्जती भी करा दी यार। अबे तुमको हम हर मैच में खिलाए रहे हैं अपनी कप्तानी में, और एक तुम होगी भैया हर मैच में लुल पे लुल होते जा रहे हो। अरे भैया अगले मैच में तो तुम्हारा भैया कोई कह नहीं सकते खिलाया जाएगा कि नहीं खिलाया जाएगा, क्योंकि भैया अगले मैच में रोहित शर्मा आ जाएंगे, कप्तानी वो करेंगे, ओपनिंग भी वो करेंगे। अब भाई तुम्हारी जगह कहाँ बनती है? हो सकता है या तो सूर्य कुमार को बाहर बैठाएंगे अगर तुमको खिलाएंगे तो, बाकी तो भाई मुझे लग ना रहा कि सूर्य को बाहर बैठाएंगे, वो तुमको ही बाहर बैठाना पड़ेगा जिस हिसाब से चल रहा है सीन। और बाकी KL Rahul ने भी तो भैया अपनी जगह पक्की कर ली भाई, ये तो अब बाहर होने से रहे, अब तो ये आराम से दस बीस पचास मैच खेलेंगे, उसके बाद फिर कोई देखा जाएगा। अरे पांडे यार ये तो कोई बात नहीं हुई भाई, हमें बाहर बैठाएंगे। अबे भैया बल्ला किसका चला ये बताओ पहले तो हमें, भाई विराट कोहली का चला हो, शुभमन गिल का चला हो या तुम्हारा चला हो, भैया बाहर बैठा हो तो इनको भी बैठाओ। अरे हमारा एक मैच में बल्ला ना चल रहा तो भैया हमको बाहर बैठाने की बातें होने लगी। अबे देखो भाई मैं तो बाहर बैठूंगा नहीं, रोहित शर्मा से कह देना भाई मैं तो खेलूंगा हर हाल में। हाँ अगर ईशान किशन को बाहर बैठाना है तो बैठा सकते हैं, क्योंकि भैया ये तो अभी लंबा खेलेगा। अबे भैया मेरी सारी उम्र तो यूं ही निकाल दी बाहर बैठा ही बैठा ही। अरे यार वो सब छोड़ो भैया, उस मैच का तब देखेंगे जब मैच होगा भैया, कौन खेलेगा कौन बैठेगा ये तो बाद की बात है। लेकिन हमें तुम ये बताओ भैया हमें ये मैन ऑफ द मैच क्यों ना दिया? अबे जड्डू को मैन ऑफ द मैच दे दिया गया। अरे यार हमारी जो पिछहत्तर रनों की पारी है भैया, ऐसा लग रहा है ये इनकी कोई अहमियत ही नहीं है इस पारी की, और भैया ऐसा लग रहा है हमारी बेइज्जती हो गई है तो। अरे बताओ रन हमने बनाए भाई, मैच हमने जिताया और भाई मैन ऑफ द मैच जड्डू को दे दिया। भाई ये कौन सा तरीका है बेइज्जती करने का? भाई करना था तो ढंग से ही करते हमारी बेइज्जती। अरे KL Rahul यार क्या भाई फटीचर बातें कर रहे हो तुम? अबे भैया मैन ऑफ द मैच का हकदार तो हम ही थे। अरे माना कि तुमने पिछहत्तर रनों की बेहतरीन पारी खेली भैया, हम तुम्हारी तारीफ करते हैं, लेकिन भैया हमारी पैंतालीस रनों की पारी भी कुछ कम नहीं थी और साथ में हमने दो विकेट भी लिए थे छियालीस रन दे करके, इसलिए हमें मैन ऑफ द मैच दिया गया।
अबे भैया तुम हमें हल्के में ही लेते जा रहे हो। अरे KL Rahul भाई तुमने ठीक पारी खेली, अगर मैं तुम्हारे साथ ना चलता और जोड़ी भैया रन ना बनाती तो भैया तुम मैच जिता देते। अबे भाई सिराज, शमी और यादव ये बचे हुए थे, तुम उनके साथ मैच जिता लेते। अबे कोई मतलब ही नहीं था, इसलिए भैया हमें भैया मैन ऑफ द मैच इसलिए दिया गया है। तो राहुल भैया तुम क्या सोच रहे थे कि ये मतलब कोई नशा वशा फूंक के मैन ऑफ द मैच बांटा जा रहा? अबे भैया होश हवास में दिया है और मुझे दिया है।